इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं best health insurance for the senior citizen जिनकी भी एज 60 प्लस है। तो देखिए 60 प्लस के बाद में क्या होता है ना, इंश्योरेंस का काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम आता है। तो अगर आपके पेरेंट्स की भाई एज हो चुकी है तो डेफिनेटली एक तो उनका इंश्योरेंस तो बनता ही है, लेकिन बहुत सारी कंपनियाँ हैं और सबके अगर आप प्रीमियम देखोगे बहुत महंगे महंगे प्लान हैं। तो आपके लिए कौन सा बेस्ट प्लान रहेगा, कंपैरिजन करूंगा 8 से 10 कंपनी का। इसके अंदर एक बेस प्लान और एक सुपर टॉपअप प्लान का भी कॉन्सेप्ट चलता है, जो मैंने अपने पेरेंट्स के लिए भी ले रखा है, जिसके अंदर आपका प्रीमियम कम आता है और कवरेज आप बढ़ा सकते हो। तो ये प्लान कैसे काम करता है, तो ये सारी जानकारी आप लोगों को देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो प्लीज़ पूरा वीडियो यहाँ पे ज़रूर देखिएगा और सारी कंपैरिजन्स के लिंक्स भी जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो देखो, सबसे पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताना चाहूँगा। पहली चीज़, जैसे ही 60 प्लस की एज हो जाती है, कोई भी इंश्योरेंस कंपनी का अगर आप प्रीमियम मंगाते हो तो उसमें को पेमेंट का क्लॉज होता है 20% का। इसका मतलब होता है कि 20% भाई आपको अपनी जेब से भरना है अगर आपके पेरेंट्स हॉस्पिटल के अंदर एडमिट होते हैं तो, और 80% जो है इंश्योरेंस कंपनी यहाँ पे देगी। तो मैं प्रेफर करता हूँ कभी भी आपको ऐसे प्लान्स नहीं लेने चाहिए। एटलीस्ट वेटिंग पीरियड की बात करूँ तो 2 से 4 साल का रहता है एग्जिस्टिंग इलनेस के ऊपर, यानी अगर आपके पेरेंट्स को कोई डायबिटीज़ वगैरह है और आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे प्लान ले रहे हैं तो वो सब कुछ आपको मेडिकल कंडीशन बतानी पड़ती है और उसके रिगार्डिंग कोई भी एग्जिस्टिंग यहाँ पे इलनेस हुई तो उस पर वेटिंग पीरियड लगता है, तब तक इंश्योरेंस कंपनी आपको क्लेम नहीं देती है। इसके अलावा इंश्योरेंस कंपनी एक आपको पूरी लिस्ट देती है जिसको हम लोग स्पेसिफाइड इलनेस बोलते हैं, उसके अंदर भी वेटिंग पीरियड मोस्टली 2 साल का रहता है। बाकी अगर आपको ये भी देखना पड़ेगा कि जिस भी कंपनी का आप पॉलिसी ले रहे हो उसका नेटवर्क हॉस्पिटल क्या है, नियर बाई किस किस हॉस्पिटल के साथ में टाइप है, जहाँ पे आपको आराम से कैशलेस ट्रीटमेंट मिल सकता है, और कोई हॉस्पिटल ऐसा तो नहीं है जो कि ब्लैक लिस्टेड हो जहाँ पे आपको ट्रीटमेंट लेने पे भी कोई भी क्लेम नहीं मिलेगा। साथ में हमेशा हेल्थ इंश्योरेंस जो है पेरेंट्स का हमेशा आपको अलग रखना चाहिए। कई लोगों को जैसे कॉर्पोरेट इंश्योरेंस के अंदर भी उनकी फैमिली भी इंक्लूड रहती है, तो मैं रिकमेंड करूंगा पेरेंट्स का हेल्थ इंश्योरेंस हमेशा अलग होना चाहिए। अब भाई मैं प्रीमियम्स को सभी प्लान्स के कंपैरिजन करने के लिए पॉलिसी बाजार की साइट यूज में लेने वाला हूँ। पॉलिसी बाजार का बस एडिशनल बेनिफिट ये मिल जाता है, प्रीमियम तो देखो आपको सब जगह सेम ही देना होता है, थोड़ा सा यहाँ पे एडिशनल डिस्काउंट मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पे आपको ना एक क्लेम असिस्टेंस मिल जाता है कि कल को क्लेम करना हो और आपको प्रोसीजर नहीं पता तो पॉलिसी बाजार आपकी उसमें पूरी हेल्प कर देता है और क्लेम को सेटल करवाने में भी आपकी हेल्प करवा देता है। तो देखो यहाँ पे मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। यहाँ पे क्या करना है, सिंपली यहाँ पे आपको चूज करना है father and mother, simply continue button पे क्लिक करना है। आपके फादर की एज क्या है, मदर की एज क्या है, वो आप सिंपली यहाँ पे इंसर्ट कर दीजिए। इसके बाद में आपकी भाई सिटी पूछेगा और कोई एग्जिस्टिंग इलनेस है तो वो आपसे पूछने वाला है। तो भाई आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो काफी सारे यहाँ पे बेसिकली प्लान्स आ चुके हैं। ऑलमोस्ट यहाँ पे आपको 12 से 13 प्लान्स मिलने वाले हैं अलग अलग। और किसी भी प्लान को अगर आप कंपैरिजन करना चाहते हो तो यहाँ पे सिंपली आपको ऐड टू कंपेयर बटन पे क्लिक करना है और आप मल्टीपल कंपनीज के प्लान्स को यहाँ पे कंपेयर कर सकते हो। लेकिन इससे भी बेटर सॉल्यूशन मैंने आप लोगों के लिए बनाया है। भाई मैंने आप लोगों के लिए जितने भी ऑलमोस्ट प्लान्स यहाँ पे हो सकते हैं, जो बेटर प्लान्स हो सकते हैं, उन सभी की मैंने यहाँ पे एक एक्सेल जो स्प्रेडशीट बना ली है और इसी के अंदर मैं आपको सारे प्लान्स जो है कंपेयर करके दिखाने वाला हूँ। तो पहले हम लोग बेस प्लान्स के बारे में बात करेंगे, फिर सुपर टॉपर के ऊपर चलेंगे। तो देखो इसके अंदर मैंने केयर का सीनियर हेल्थ हो गया, नीवा का सीनियर फर्स्ट प्लैटिनम हो गया, स्टार का कॉम्प्रेहेंसिव, एचडीएफसी का ऑप्टिमा सिक्योर, आईसीआईसीआई का एलिवेट हो गया, आदित्य बिरला का एक्टिव वन हो गया, मणिपाल सिग्ना का प्राइम हो गया, डिजिट का सुपर केयर हो गया और रिलायंस का हेल्थ गेन हो गया। तो इन सभी प्लान्स को हम लोग कंपैरिजन करने वाले हैं। अब मैं अगर मोटा मोटा बात करूं तो पहले अगर मैं प्रीमियम की बात करता हूं तो जिनकी एज 61 प्लस है, प्लस पाँच लाख रुपए का अगर आप अपने पेरेंट्स के लिए हेल्थ इंश्योरेंस देख रहे हैं, तो सबसे पहली चीज़ मैंने बताया था कि को पेमेंट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे यार अगर आपका प्रीमियम का बजट ही यहाँ पे बीस हज़ार रुपये, पच्चीस हज़ार रुपये, तो भाई उस सिचुएशन के अंदर कोई भी कंपनी आपको फुल क्लेम पेड नहीं देने वाली है। अगर इसके अंदर मैं बात करूं सबसे कम प्रीमियम के साथ कोई कंपनी अगर देती है तो भाई उसके अंदर फर्स्ट नंबर पे डिजिट का नाम आता है, जहाँ पे आपको चौबीस हज़ार रुपये भरने हैं और पूरा क्लेम यहाँ पे आपको इंश्योरेंस कंपनी प्रोवाइड करती है। लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ पे जोनल वाइज है, यानी अगर आप जिस सिटी में रहते हैं उससे बाहर जाकर ट्रीटमेंट कराएंगे तो वहाँ पे को पेमेंट ज़रूर यहाँ पे एप्लीकेबल हो सकता है। तो इस चीज़ को ज़रूर कंफर्म कर लीजिएगा। तो देखिए सबसे पहले अगर मैं प्रीमियम की यहाँ पे बात करूँ तो केयर की, नीवा की और स्टार की, इनकी सबकी मैं बात करूँ तो केयर नीवा ऑलमोस्ट आपको तेईस हज़ार रुपये, बाईस हज़ार रुपये के अंदर आपको प्रोवाइड कर देता है। लेकिन दोनों के अंदर भाई पचास पचास परसेंट का को पेमेंट का यहाँ पे क्लॉज लगा हुआ है, यानी आपको अपनी जेब से भाई पचास परसेंट यहाँ पे जो है, बियर करना पड़ेगा, बिल बियर करना पड़ेगा। तो अगर आप ये चीज़ नहीं करना चाहते तो, तो डेफिनेटली आप केयर सीनियर और नीवा सीनियर फर्स्ट प्लैटिनम दोनों को ही भाई यहाँ पे इग्नोर कर सकते हो। लेकिन ऑब्वियसली बात है दोनों के अंदर प्रीमियम भी अगर आप देखोगे तो आपको कम मिलेगा। इसके अलावा भाई मैंने यहाँ पे एक आईसीआर करके डाला हुआ है, ये होता है आपका इनकर्ड क्लेम सेटलमेंट रेशियो, यानी किस कंपनी ने कितना प्रीमियम लिया है और उसके अगेंस्ट में कितना, कितने लोगों का यहाँ पे सेटलमेंट किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लेटेस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी ये स्प्रेडशीट भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। तो इसके अकॉर्डिंग यार अगर आप बेस्ट यहाँ पे कंपनी को चूज आउट करना चाहते हो तो यहाँ पे आप एचडीएफसी के ऑप्टिमा सिक्योर प्लान के साथ में जा सकते हो, जहाँ पे फुल क्लेम आपको जो है कंपनी यहाँ पे प्रोवाइड करती है। और सेकंड पे आप आईसीआईसीआई एलिवेट को भी रख सकते हो, जहाँ पे भी आपको फुल क्लेम यहाँ पे मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप आईसीआर देखोगे 79% है, आईसीआईसीआई का 77% है और इसके अलावा claim within the three months भी अगर आप देखोगे तो 100% आईसीआईसीआई ने पे, पे कर रखा है, एचडीएफसी ने 98% कर रखा है। अगर यहाँ पे मैं रूम रेंट की कैटेगरी की बात करूँ तो एचडीएफसी में अच्छी बात है, आप किसी भी कैटेगरी का ले सकते हो, ज़रूरी नहीं है सिंगल प्राइवेट एसी रूम हो, आप चाहो तो डिलक्स ले लो, आप चाहो तो स्वीट वगैरह ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। आईसीआईसीआई एलिवेट की बात करूँ तो वहाँ पे केवल सिंगल प्राइवेट एसी रूम ही आपको मिलने वाला है। अगर भाई मैं प्री और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन की बात करूँ तो हॉस्पिटल में एडमिट होने से पहले 60 दिनों के खर्चे यहाँ पे एचडीएफसी देता है आपको। पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन यानी कि हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद के खर्चे 180 दिनों तक के आपको प्रोवाइड करता है। आईसीआईसीआई में आप दे, आप देखोगे तो 90 180 दिन का चलता है। और इसके अलावा जो डे केयर ट्रीटमेंट होते हैं जहाँ पे आपको हॉस्पिटल में एडमिट होने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, आपका वन डे के अंदर ही आप डिस्चार्ज हो जाते हो, जैसे फिशर वगैरह का ट्रीटमेंट हो गया तो उसके अंदर आपका ये चीज़ भी बेसिकली शामिल होता है। हॉस्पिटलाइजेशन एट होम हो गया, कोविड वाली सिचुएशन यहाँ पे डेफिनेटली इंक्लूडेड होती है। तो भाई अगर आप यहाँ तक देखोगे तो डेफिनेटली एचडीएफसी और आईसीआईसीआई दोनों को आप कंसिडर कर सकते हो। मैं स्टार को इसलिए इग्नोर करना चाह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे टेन परसेंट का को पेमेंट क्लॉज शामिल हो जाता है और अगर आप प्रीमियम देखोगे ऑलमोस्ट यार फोर्टी थ्री थाउजेंड आईसीआई के ऑलमोस्ट बराबर ही आप यहाँ पे पे कर रहे हो। तो डेफिनेटली यार स्टार की जगह आपको आईसीआईसीआई डेफिनेटली कंसिडर करना चाहिए। इसके अलावा भाई अगर मैं रजिस्ट्रेशन बेनिफिट्स की बात करूं, इसका सिंपल सा मतलब ये होता है कि मान लो आप हॉस्पिटल के अंदर एडमिट हुए, फिर आप डिस्चार्ज हो गए, अब उसी साल में वापस वापस आप हॉस्पिटल के अंदर एडमिट हो रहे हो, तो क्या कंपनी आपको यहाँ पे सेटलमेंट करती कि नहीं करती। तो यहाँ पे एचडीएफसी के अंदर आपको वन से ईयर का रजिस्ट्रेशन बेनिफिट मिल जाता है, यानी पाँच लाख की लिमिट है, आपने मान लो पूरी यूटिलाइज कर दी, फिर जब दूसरी बार आप उसी साल के अंदर एडमिट हो रहे हो तो पाँच लाख रुपए आपके वापस रीस्टोर हो जाते हैं। आईसीआईसीआई के अंदर बात करो तो ये अनलिमिटेड टाइम से है। इसके अलावा एक रिन्यूअल के टाइम पे आपको बोनस मिलता है कि मान लो फर्स्ट ईयर आपने फोर्टी सिक्स थाउजेंड दे दिया, सेकेंड ईयर जब आप पॉलिसी रिन्यू करा रहे हो तो आपको जो पाँच लाख रुपए का सम इंश्योर्ड मिला हुआ है वो two point five lakh rupees per year increase होता जाएगा और मैक्सिमम पाँच लाख रुपए जा सकता है जिस भी साल आप क्लेम नहीं करोगे, यानी हर क्लेम फ्री ईयर पे पाँच लाख रुपए मैक्सिमम, यानी ये जो पाँच लाख का आपका सम इंश्योर्ड है वो दस लाख रुपए बन जाएगा और आपका प्रीमियम भाई ऑलमोस्ट यहाँ पे सेम रहने वाला है। आईसीआईसीआई लेवेट की बात करूँ तो one lakh rupees per year आपका इंक्रीज होगा और ये मैक्सिमम पाँच लाख रुपए जा सकता है जिस भी साल आप क्लेम यहाँ पे नहीं करोगे, मतलब क्लेम फ्री ईयर के ऊपर। इसके अलावा भाई कई पॉलिसी के अंदर ये होता है कि जब आप यहाँ पे क्लेम करने जाते हो तो आपको जो बोनस मिलता है ना रिन्यूअल के ऊपर उसको रिड्यूस कर देते हैं। तो एचडीएफसी और आईसीआईसीआई के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। बाकी अगर मैं वेटिंग पीरियड की बात करूँ, एग्जिस्टिंग इलनेस के ऊपर तीन साल का है, आईसीआईसीआई के अंदर भी तीन साल का है और स्पेसिफिक जो इलनेस होती है उसके ऊपर दो दो साल की वेटिंग पीरियड है, जो मोस्टली सारी आ, किसी भी कंपनी की पॉलिसी उठा लो सब में आपको कॉमन देखने को मिल जाएंगे। बाकी गाइस ये आपको कोई भी ओपीडी के एक्सपेंडिचर नहीं देता, मतलब नॉर्मल सर्दी जुकाम खांसी के लिए आप डॉक्टर के पास जाओगे उसका भाई कोई भी आपको रिम्बर्समेंट वगैरह नहीं मिलने वाला है। आयुष का ट्रीटमेंट इसके अंदर बेसिकली कवर है, जिसके अंदर योगा होम्योपैथी वगैरह आता है। कंज्यूमेबल्स यानी कि जो आ, कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जिसका ना सेटलमेंट कंपनी नहीं करती है, जैसे मान लो कंज्यूमेबल्स के अंदर आपका इंजेक्शन आ जाता है, ठीक है, फिर उसके अलावा मान लो सैनिटाइज़र हो गया, तो इस तरह की चीज़ों के ना सेटलमेंट नहीं करती है। तो यहाँ पे ऑप्शनल कवर है। H D F C Optima जो है उसके अंदर यहाँ पे अवेलेबल है, यानी वो कंपनी आपको बेसिकली प्रोवाइड करेगी। बाकी गाइस अगर फ्री हेल्थ चेकअप की बात करूँ, H D F C Optima के अंदर आपको टू पॉइंट फाइव तक के तक का फ्री हेल्थ चेकअप देखने को मिल जाएगा। आईसीसी के अंदर आपको इसके लिए एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा एज ए प्रीमियम। अगर आपका यहाँ पे बजट कम होता है और एक रेप्यूटेड कंपनी को अगर आप स्टिल सेलेक्ट करना चाहते हो तो H D F C I C I C को छोड़ के आप आदित्य बिरला के साथ जा सकते हो, जहाँ पे आप देख सकते हो आदित्य बिरला के एक्टिव वन के अंदर थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ का आपको प्रीमियम पे करना पड़ रहा है। लेकिन अच्छी बात है, कोई भी कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हो रूम के ऊपर, प्लस फुल क्लेम पेड हो रहा है इंश्योरेंस कंपनी की तरफ से, को पेमेंट का कोई क्लॉज नहीं है। नाइन्टी वन एटी डेज का प्री पोस्ट मिल जाएगा, सारे डे केयर ट्रीटमेंट कवर्स है, कोविड वगैरह सब कुछ कवर है। रीस्टोरेशन में भी अनलिमिटेड टाइम्स आपको देखने को मिल जाएगा। बस एक ये चीज़ है कि रिन्यूअल के टाइम पे कोई बोनस नहीं है, मतलब चौंतीस हज़ार रुपये आप दे रहे हो तो पाँच लाख रुपये आपको मिलेगा। नेक्स्ट ईयर आप रिन्यू कराओगे तो ये पाँच लाख रुपये बढ़ेगा नहीं। बाकी वेटिंग पीरियड के अंदर वहाँ पे आपको तीन साल का वेटिंग पीरियड था, एग्जिस्टिंग इलनेस में यहाँ पे चार साल का, एक साल यहाँ पे बढ़ जाता है। बाकी भाई स्पेसिफाइड इलनेस कवर पे दो साल का वेटिंग पीरियड है। आयुष वगैरह की बात करूँ तो कवर्ड है, कंज्यूमेबल भाई ऑप्शनल कवर है और फ्री हेल्थ चेकअप भी यहाँ पे ऑप्शनल कवर है। इसके अलावा भाई फुल क्लेम पेड के अंदर मैंने आपको सबसे सस्ता जो प्लान बताया था वो डिजिट का सुपर केयर बताया था, सिर्फ चौबीस हज़ार रुपये के अंदर आपको आ, मिल रहा था। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो थर्टी और सिक्सटी का यहाँ पे आपको प्री एंड पोस्ट मिलेगा, थोड़ा सा कम है ऑब्वियसली, ये प्रीमियम भी यार आप कम पे कर रहे हो। यहाँ पे डे के ट्रीटमेंट बेसिकली आपका इंक्लूड रहेगा। हॉस्पिटलाइजेशन एट होम यहाँ पे एप्लीकेबल नहीं रहेगा तो ध्यान रखिएगा। इसके अलावा रजिस्ट्रेशन साल में सिर्फ एक बार आप करवा सकते हो। रिन्यूअल बोनस की बात करूँ तो ठीक है, पच्चीस हज़ार रुपये पर ईयर आपका इंक्रीज होगा, मैक्सिमम 1.2.5 लाख रुपीस तक ये जा सकता है, यानी पाँच का छः साढ़े छः लाख रुपये हो जाएगा। लेकिन हाँ, प्रीमियम जो जितना दे रहे हो वैल्यू फॉर मनी आपको प्रोवाइड कर रहा है। रिड्यूस रिडक्शन की बात करूँ एनसीबी के अंदर तो यहाँ पे अगर आपने क्लेम किया तो जो बोनस आपको मिल रहा है डेफिनेटली वो उसी रेशियो से यहाँ पे रिड्यूस होगा। वेटिंग पीरियड की बात करूँ, एग्जिस्टिंग पे तीन साल का है, स्पेसिफाई पे दो साल का है। बाकी भाई आयुष वगैरह कुछ भी इसके अंदर कवर्ड नहीं है, ऑब्वियसली बात है आप प्रीमियम यहाँ पे कम पे कर रहे हो। इसके अलावा भाई डिजिट के अंदर अगर मैं आईसीआर की बात करूँ तो 71% का है, claim within the three months भी जो है 96% का देखने को मिल जाएगा। बाकी गाइस अगर आप को पेमेंट के अंदर सबसे चीपेस्ट और ब्रांडेड के साथ कंपनीज के साथ में जाना चाहते हो तो डेफिनेटली आप केयर और नीवा बुपा को एक बार लुकआउट कर सकते हो। स्टार का कोई यहाँ पे सेंस बनता नहीं है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। बाकी रिलायंस का भी एक हेल्थ गेन करके जिसमें आपको ऑलमोस्ट थर्टी सेवन के का मिलेगा, लेकिन यार यहाँ पे ना ट्वेंटी परसेंट का यहाँ पे को पेमेंट जो है आपका लगने वाला है। एज ए राइडर आप इसको एड ऑन कर सकते हो तो वहाँ पे आपका हंड्रेड परसेंट होगा, लेकिन ऑब्वियसली बात है उसके लिए आपको एडिशनल प्रीमियम पे करना पड़ेगा। तो इन सारे प्लान्स के अंदर जो मेरे वन ऑफ द फेवरेट है वो भाई आप H D F C Optima हो गया, आई सी आई सी एलिवेट हो गया, आदित्य बिरला एक्टिव वन हो गया और डिजिट का सुपर केयर हो गया। इन चार प्लान्स को यार आप कंसिडर कर सकते हो। चौबीस हज़ार, चौंतीस हज़ार, बयालीस हज़ार, छियालीस हज़ार, इनमें से चारों प्लान में से कोई भी आप प्लान जो है अपने पेरेंट्स के लिए कंसिडर कर सकते हो। और भाई अगर आप 50% को पेमेंट क्लॉज के साथ में कंफर्टेबल हो तो फिर आप केयर के साथ में और नीवा बूपा के साथ में डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो, जहाँ पे प्रीमियम सिर्फ बाईस से तेईस हज़ार रुपये का प्रीमियम है और 50% को पेमेंट के साथ में आपको काफ़ी सारी अच्छी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। भाई बात करते हैं हम लोग सुपर टॉपअप प्लान्स के बारे में। तो देखो पॉलिसी बाजार पे आपको ऐसे सुपर टॉप प्लान्स नहीं दिखेंगे।
आपको क्या करना है, थोड़ा सा यहाँ पे साइड में जाना है, प्लान टाइप के अंदर आपको यहाँ पे टॉप अप प्लान्स के ऊपर अप्लाई कर देना है। तो ये आपसे सबसे पहले एग्जिस्टिंग कवर पूछेगा। तो देखो पहले आपको एक बेस प्लान लेना है, तो मैंने आपको जो चार प्लान्स बताए उनमें आप कोई भी एक बेस प्लान ले सकते हो पाँच लाख रुपए का। तो एग्जिस्टिंग कवर आपका पाँच लाख रुपए हो गया और वही आपका डिडक्टेबल अमाउंट होता है। तो सिंपली आपको कंटिन्यू करना है। अब देखो सुपर टॉप अप प्लान्स के अंदर क्या होता है, जैसे लेट सपोज यहाँ पे तीन प्लान मैंने कंसिडर किए, नीवा किया है, केयर किया है और मणिपाल का किया है। तो इसके अंदर क्या होता है कि डिडक्टेबल अमाउंट आपका पाँच लाख रुपए होगा, क्योंकि बेस प्लान आपके पास ऑलरेडी पाँच लाख रुपए है और एडिशनल कवर आप दस लाख रुपए का लेना चाहते हो। चलो एक एग्जाम्पल के साथ मैं समझाता हूँ। मान लो आपने नीवा का ना बेस प्लान ले लिया, ये वाला सीनियर फर्स्ट प्लेटिनम प्लान ले लिया, जिसका प्रीमियम आप बाईस हज़ार आठ सौ एक रुपये पे कर रहे हो और पाँच लाख रुपए का सम इंश्योर्ड है। अब उसके साथ में आपने क्या किया, नीवा का health recharge super top plan भी ले लिया, जिसके अंदर आप जो प्रीमियम पे कर रहे हो सिर्फ सात हज़ार तीन सौ चौरानवे रुपये का पे कर रहे हो। जी हाँ, काफ़ी ज़्यादा कम प्रीमियम है। तो यहाँ पे बेस प्रीमियम बाईस हज़ार रुपये हो गया और seven thousand three ninety four आपका सुपर टॉप अप प्लान हो गया, तो टोटल प्रीमियम हो गया आपका तीस हज़ार रुपये। अब आपका जो सम इंश्योर्ड कितना होने वाला है, पाँच लाख आपका बेस है और दस लाख रुपए आपका सुपर टॉप अप है, यानी पंद्रह लाख रुपए का कवर आपको देखने को मिल जाता है सिर्फ तीस हज़ार रुपए के अंदर। जी हाँ, तो यही भाई सुपर टॉप अप प्लान की खासियत होती है कि यहाँ पे सुपर टॉप अप प्लान के अंदर प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा कम होता है। तो यहाँ पे अगर आप मान लो बेस प्लान को ही पाँच लाख से दस लाख करते हैं तो प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा आता है। उसकी जगह आप क्या कर सकते हो, पाँच लाख का बेस प्लान लो और उसको इंक्रीज करने के लिए आप सुपर टॉप अप प्लान को कंसिडर कर सकते हो। और भाई ये प्लान कैसे काम करेगा, जैसे अगर आपके पेरेंट्स हॉस्पिटल के अंदर एडमिट होते हैं तो पहले जो बिल जाएगा वो बेस प्लान से कवर होगा पाँच लाख रुपए। जैसे ही खत्म हो जाता है और ज़्यादा बिल आता है हॉस्पिटल का, तो बाकी का जो जितना भी बिल का अमाउंट होगा वो सारा अमाउंट जो है सुपर टॉप अप प्लान यहाँ पे कवर करके देता है। और ये ज़रूरी नहीं है कि जिसका बेस प्लान हो उसी से आपको सुपर टॉप अप प्लान लेना है, आप चाहो तो डिफरेंट डिफरेंट कंपनी से ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बस दो तीन चीज़ें इसके अंदर मेक श्योर कर लीजिएगा। टर्म्स एंड कंडीशन के अंदर, जैसे आ, आपका बेस प्लान के अंदर जो जो टर्म्स एंड कंडीशन है वही आपके सुपर टॉप अप प्लान के अंदर भी हो तो काफ़ी ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल है। तो गाइस अगर यहाँ पे मैं आपको ओवरऑल समराइज करना चाहूँ तो मैंने आपको जो चार प्लान्स बताए उसमें से आप कंसिडर कर सकते हो। प्लस अगर आप पाँच लाख के सम इंश्योर्ड को इंक्रीज करना चाहते हो तो पॉलिसी बाजार पे यहाँ पे जो है इनके सुपर टॉप प्लान्स अवेलेबल नहीं है, लेकिन आप डायरेक्टली कंपनी से बात कर सकते हो, कोटेशन मंगवा सकते हो। बाकी मैंने जो तीन प्लान्स बताए, नीवा हो गया, केयर हो गया, मणिपाल हो गया, उनके भी प्लान्स आप ले सकते हो सुपर टॉप प्लान्स के अंदर। यानी बेस आपने एक कंपनी का ले लिया और सुपर टॉप अप आपने एक कंपनी का ले लिया। तो गाइस अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि base plan, super top plans, इनके बीच में डिफरेंस क्या होता है, ये कैसे काम करते हैं और पेरेंट्स के लिए यार सिक्सटी प्लस जिनकी एज है उनके लिए कौन सा बेस्ट प्लान है जहाँ पे कोई भी को पेमेंट नहीं करना पड़ता और रीजनेबल प्रीमियम के अंदर आप उनको इंश्योर कर सकते हो। बाकी अगर आप लोग की कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर बताइएगा ज़रूर मेरे को, और सारी सपोर्टेड लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। Thank you guys, thank you very much.